गाइस, अगर आप भी share market Mein नए हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद साबित होने वाला है। आप अगर share market Mein इन्वेस्ट करते हो तो आपको ये बात अच्छे से पता होगी कि जितने भी beginners होते हैं जो नए share market Mein इन्वेस्ट करते हैं वो कभी भी छोटे-मोटे स्टॉक ही यूज करते हैं, जो कि 10 से लेकर के 1 रुपये, 2 रुपये या फिर 100 रुपये के रेंज का हो। वो सोचते हैं कि हम अगर इस कम रेंज वाले स्टॉक को खरीदेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा खरीद पाएंगे, और यही सबसे बड़ी गलती होती है। आप कभी भी अगर हाई प्राइस के जो अच्छे फंडामेंटल वाले स्टॉक हैं अगर आप उन्हें खरीदते हैं तो कभी भी आपको नुकसान के चांस नहीं रहेंगे और कभी भी आपको फ़ायदा मिलेगा। क्योंकि मान लीजिए कि जो 2000 रुपये का स्टॉक है तो उसका रेट 2000 है, उस कंपनी का जो वैल्यू है वो ज़्यादा है। अगर आप उस कंपनी के वैल्यू को 10 रुपये का स्टॉक बना दो तो उस 2000 में वो 10 रुपये का काफ़ी स्टॉक हो जाएंगे। यानी कि आपने तो एक ही स्टॉक खरीदा है, लेकिन कंपनी अपने वैल्यू को घटाकर और स्टॉक को 10-10 रुपये के डिवाइड कर दे तो वो स्टॉक कम हो जाएगा और आपका जो वैल्यू है कंपनी का वो कम हो जाएगा। तो ये चीज़ फ़र्क होता है जो हम नहीं समझ पाते हैं। तो हमें इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए कि कभी भी share market Mein जो अच्छे फंडामेंटल वाले कंपनी है उन्हीं में हमें इन्वेस्ट करना चाहिए। तो ये चीज़ है जो कि काफ़ी beginners कभी भी गलती करते हैं और इसके वजह से काफ़ी ज़्यादा अक्सर उन्हें नुकसान देखना पड़ जाता है। और अक्सर जो अच्छे इन्वेस्टर हैं उनको कभी भी इन चीज़ों का ध्यान रखने से फ़ायदा मिलता है। हालांकि अगर मैं आपसे कहूं कि आप अगर अच्छे फंडामेंटल वाले कंपनी में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो इसका ये मतलब नहीं है कि आप पेनी स्टॉक में इन्वेस्ट करिए ही मत, उसमें भी करिए, लेकिन आप बड़े स्टॉक पे ज़्यादा ध्यान दीजिए, क्योंकि बड़े स्टॉक आपको कभी भी अच्छा रिटर्न देंगे। आप भले 2000 रुपये का अगर एक स्टॉक है तो आप 2000 पेनी स्टॉक में लगा रहे हैं तो आप एक ही स्टॉक खरीद लीजिए। आप 100, 200, 250 जो भी है अलग से कभी बाद में उस स्टॉक को खरीद सकते हैं। लेकिन आप अगर इस स्टॉक में पैसा लगाएंगे तो आपका आने वाला 2-3 महीना में आपको कभी भी अच्छा रिटर्न मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि ये जो कंपनियां होती हैं इनका रिटर्न जल्दी नहीं मिलता है। और कभी भी अक्सर आपने देखा होगा जितने भी नए लोग होते हैं वो share market Mein आज पैसा लगाए उनका हफ्ता महीना हर रोज उसको देखते रहते हैं कैसा हुआ कैसा हुआ। आप इसलिए देखते हो क्योंकि आपने ऐसे स्टॉक में पैसा लगाया है जिसपे कोई उसका कोई भरोसा ही नहीं है। तो अगर आप अच्छे स्टॉक में पैसा लगाते हो अच्छा कंपनी में, तो आपको उस पर बे आंख बंद करके भरोसा करना होगा। अब आंख बंद करने का मतलब यही नहीं हो गया कि आप बिल्कुल ही छोड़ दो। कभी कभार आप देख लिया करो क्या है आपका बैलेंस शीट वगैरह, आपका सब ब्रोकर वगैरह ठीक से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो बस फिलहाल इस video में बस इतना ही। उम्मीद करता हूं कि ये नॉलेजेबल वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर share market से रिलेटेड कोई भी आपके मन में सवाल है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद।